म्यूकॉर माइकोसिस अगर पाचन संस्थान में infection हुआ है तो gastrointestinal mycormycosis अगर skin के cut जाने से, जलने से, surgery या अधर कोई skin trauma के कारण black fungus का infection हो गया हो तो उसको cutaneous mycormycosis इसका infection blood stream के माध्यम से हो गया है जिससे vital organ, liver, spleen, heart infected हुआ हो तो dis-immunited mycormycosis के नाम से जना जाता है या कोई नई बीमारी है, बिल्कुल नहीं, या वही फंगई और molds है जो सरे, गले, फल, सबजियों, पतियों पर पाया जाता है बरसा काल में गर कपरा कई दिनों तक भींगा रह जाता है तो उसमें black spots आ जाता है या इसी फंगई के कारण होता है आज मीडिया में जादे पढ़ने और सुनने को क्यों मिल ला है इस प्रकार के फंगई के infection होने की संभावना किसमें जादा रहती है जो वेक्टी एमिनो सप्रेटिव मेडिसिन ले रहा हो जिसका organ transplant हुआ हो जिसका कीमो चल रहा हो बाइपास हुआ हो किसी प्रकार की surgery हुई बीपी और सुगर अर्ण कंट्रोल रहता हो और जिसको कुरोना संक्रमन के दवरान high-dose की antibiotics, anti-inflammatory drug के रूप में high-dose esteride परा हो जिसके कारण immune system बहुत कमजोर हो जाता है क्या हम इसे डरना चाहिए? बिल्कुल नहीं डरना किसी समस्या का समाधान नहीं होता है हो शक्ता है कई बार आप इस फंगई के संपर्क में आ चुके होंगे आपको पता तक नहीं चला इस जीब मंडल में सबसे पहले यही microbes आया इसकी संख्या हमारी संख्या से कई हजार गुना जाता है एक दीन में कितनी बार हम लोग इस प्रकार के वैक्टिरिया वाइरस फंगई के संपर्क में आते रहते हैं और जिसके हमको पता तक नहीं होती है डरना नहीं है बलकि स्वास्त के प्रती जागरूप होना है हम जो बता रहे हैं वो पाँच हथियार आप अपने पास रखे अगर ये पाँच हथियार आपके पास है तो दुनिया में ऐसा कोई माइक्रॉप्स नहीं है और नहीं कोई ऐसा माइक्रॉप्स होगा जो आपको हरा सकता है जो आपको डरा सकता है वो पाँच हथियार है प्रोपर डायट, प्रोपर एक्सरसाइज, प्रोपर बिरिदिंग, प्रोपर एटिटिव और प्रोपर रिलैक्सेशन ये पांच चीज है तो आप हमेशा अरोग्य रहेंगे, हमेशा स्वस्त रहेंगे कोई भी बैक्टिरिया, बायरस या फंगई आपको इन्फेक्टेड नहीं कर सकता है आप हमेशा स्वस्त रहें और दूसरों को भी स्वास्त के परति जागरूप करें नमस्कार